ayurvedic औषधि के रूप में पान के पत्तों की उपयोगिता, इसका जो वैज्ञानिक नाम है पाइपर बीटेल, इसको हम संस्कृत में विभिन्न नामों से जानते हैं। नागवल्ली, नागवल्ली, सप्तश्री, तांबुलवल्ली, तांबुली, नागिनी, तांबुल, परिलता, वित्तिका, सप्तलता जैसे नामों से हम जानते हैं। पान के पत्ते की उत्पत्ति कैसे होती है, इस बारे में एक धार्मिक मान्यता है कि जो जाति है बरई, जिसको हम तंबोली भी कहते हैं, जिनका व्यवसाय होता है पान का कारोबार करना, इन लोगों में एक प्रथा प्रचलित है कि महाभारत युद्ध के बाद पांडवों को अश्वमेध यज्ञ की आवश्यकता होती है। तो अश्वमेध करने के लिए उन्हें विशेष प्रकार के पौधे की आवश्यकता होती है, विशिष्ट प्रकार के द्रव की आवश्यकता होती है, तो उनको पाताल लोक में अपना दूत भेजना पड़ता है। पाताल लोक के राजा जो वा, वासुकी होते हैं, उनसे निवेदन करना पड़ता है, तो वासुकी अपने हाथों की उंगली को काट कर देते हैं और जब पांडव उस को भूमि पर रोपण करते हैं, भूमि पर जगाते हैं, तो पान की बेल की उत्पत्ति होती है और इससे पांडव अपने अभीष्ट की पूर्ति करते हैं। इस कारण पान को भी नागवल्ली भी कहा, कहा जाता है और बनारस का पान काफ़ी अधिक सर्वोत्तम माना जाता है। इस संदर्भ में महाभारत और रामायण में तो इसका उल्लेख मिलता ही है। पान का उपयोग हेतु भाग है पत्ते, जड़, फल और तेल। पान खाने से लाभ ये होता है कि पान के चूसने पर लार की मात्रा अधिक निकलती है, जिससे पाचन क्रिया में मदद मिलती है। परंतु अधिक मात्रा में पान का सेवन तंबाकू तथा सुपारी के साथ अहितकर। विभिन्न समस्याओं में पान के पत्ते काफ़ी लाभदायक होते हैं। हम बात कर लें एंटीसेप्टिक का, तो पान का पत्ता एक एंटीसेप्टिक का काम करता है। छोटी मोटी या चोट खरोंच आने पर, मोच आने पर पान के पत्ते लपेटने से और उसे पीस कर लगाने से लाभ होता है। लाल आँखें की बात करें तो थकान या नींद ना होना या फिर आँखों में किसी कारण से समस्या हो जाती है तो और आँखें लाल हो जाती हैं, तो पान के पत्ते उबाल कर ठंडे किए गए पानी के छींटे आँखों पर मारना चाहिए तो ठीक हो जाता है। तो ध्यान रहे ठंडा हो जाए पानी तभी छींटे मारें। हम बात करें मोटी आवाज़ का, गले में हिचकिच या खराश हो जाता है तो भी मोटी आवाज़ होने की स्थिति में पान खाना और उसका पानी पीना बेहद लाभदायक होता है। इससे आवाज़ भी ठीक होती है और गले में समस्या भी ख़त्म हो जाती है। मसूड़े की बात करें, मसूड़ों में खून आना या मसूड़ों में पस आना या मसूड़ों का सूजन हो जाने से बहुत सारी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं। पान को उबालकर उसके पानी से गरारा करने से मसूड़ों से जो खून का समस्या भी कम हो जाती है।
ब्रोंकाइटिस की बात करें, ब्रोंकाइटिस में पान के सात पत्तों को दो कप पानी में शक्कर के साथ उबाल लें। जब सिर्फ एक ही कप रहे पानी तो उसे दिन में तीन बार पीजिए तो ब्रोंकाइटिस से लाभ हो जाता है। अगर शरीर में दुर्गंध आ रहा है, शरीर की दुर्गंध अगर लगातार बनी रहती है तो पान के पाँच पत्ते दो कप पानी में उबालकर इस पानी को दोपहर के वक्त पीने से लाभ मिलता है। और बात कर लें बवासीर में, तो बवासीर के लिए भी काफ़ी अधिक उचित है कि दिन में सिर्फ पान के पत्ते अगर खाते हैं तो बोला गया है कि अड़तालीस की घंटे के अंदर <laughs> बवासीर जड़ से ख़त्म हो जाता है। ये तो ayurvedic संहिता में बताया गया है। हम देख सकते हैं। चलिए स्तनपान की बात करें, स्तनपान कराते समय दर्द और सूजन के कारण परेशानी आ जाती है तो पान के पत्तों पर नारियल का लेप लगाएं और उसे हल्का गर्म कर लें और उस स्थान पर रखें जहां सूजन है तो ठीक हो जाता है। नक्सीर या नाक से खून आने की समस्या में पान के पत्ते सूंघने से लाभ होता है और खून आना भी बंद हो जाता है। हम कफ की बात करें, कफ है अगर गले में तो आप पान के पंद्रह पत्ते तीन गिलास पानी में उबालें। जब यह पानी मात्र एक गिलास का रहे तो इसे दवा के रूप में दिन में तीन बार पिएं तो इससे कफ निकलने में आसानी होती है, ठीक हो जाता है। कान का दर्द है तो इस समस्या के लिए पान के पत्तों का रस या तेल अच्छा उपाय है। पान के पत्तों का रस या तेल और नारियल के तेल को मिलाएं और कान में सिर्फ दो बूंदें डालें, इससे कान के दर्द से राहत मिलता है। आ, इस कोरोना काल में कोशिश यही करिएगा कि नहाने से पहले जो गर्म पानी है उसमें पाँच छः पान के पत्ते को डाल लें और उससे ज़रूर नहाएं, तो इससे जो एलर्जी है या जो भी रोगाणुनाशक का काम करता है ये। पान का पत्ता एक अच्छा मूत्रवर्धक है। एक पान की पत्ती को पीसकर उसका रस निकाल लें और उसे थो उसमें थोड़ा पतला दूध मिलाकर उसका सेवन करें तो यह शरीर में पानी की अवधारण या जो वाटर रिटेंशन का जो इलाज करने में मदद करता है। यह कम या बाधित पेशाब से पीड़ित रोगों के लिए भी मददगार होता है। पान के पत्तों को गर्म करके अरंड का तेल चुपड़ कर छाती पर बांधने से लाभ होता है। बच्चों की सर्दी अपेक्षाकृत कम हो जाती है। साथ ही पान की डंठल को घिसकर शहद में मिलाकर चाटने से बच्चों की सर्दी व कफ में आराम मिलता है। देखिए कि पाँच से दस मिली लीटर जो पान स्वरस को शहद के साथ मिलाकर चाटने से सूखी खांसी भी मिट जाती है। पान का शरबत पीने से हृदय का बल बढ़ता है, कफ और मंदाग्नि का शमन होता है। ज्वर है, बुखार है तो तीन मिली लीटर पान के अर्क को गर्म करके दिन में दो या तीन बार पिलाने से ज्वर का शमन होता है। ये बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा क्योंकि बच्चों को एलोपैथिक दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट तो होगा, ayurvedic औषधि जो घरेलू नुस्खे हैं उसका यूज़ करने से बच्चों के लिए काफ़ी बेहद अच्छा रहेगा, असरदार भी रहेगा। डिप्थीरिया रोग में जब सांस लेने की परेशानियाँ बढ़ती है और रोगी को अत्यंत कष्ट होता है, तब पान के रस का सेवन करने से गले का सूजन कम हो जाता है, कफ निकलने लगता है और इस रोग में दो से पाँच पान के पत्ते के रस को थोड़े गुनगुने पानी में मिलाकर कुल्ला करने से भी फ़ायदा होता है। पान के पत्ते स्वास्थ्य को ताज़ा करने में मदद करते हैं और मुँह में जो बैक्टीरिया हो गया, रोगाणु हो गया, अन्य मौखिक रोगजनकों से बचाते हैं। जब आप एक पान का पत्ता चबाते हैं तो यह मुँह साफ करता है, यह दांत क्षय को रोकता है और मसूड़ों को मजबूत करता है और साथ ही साथ दांतों को मजबूत भी करता है। यह मौखिक रक्त स्राव को रोकता है। जी हाँ, आप पानी में कुछ पान के पत्ते को उबाल सकते हैं और उसे कुल्ला या गरारे करने के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। या खराश मतलब गले का जो खराश है उसको भी ठीक कर देता है। जी ई आर डी में सुधार करने के लिए पान का पत्ता बहुत ही उपयोगी है। यह पाचन तंत्र को हानिकारक मुक्त कण और विषाक्त पदार्थों से मुक्त करता है। यह पेट में असंतुलित पीएच स्तर के कारण अम्लता को कम करता है, अच्छा पीएच स्तर तक सुनिश्चित करता है, सूजन को भी ठीक करता है। पान के पत्ते सभी जहरीले पदार्थ को निकालकर पेट के सामान्य पीएच स्तर को बहाल करने में काफ़ी सक्षम होता है, इसलिए भूख को बढ़ाता है और।